हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम मिलन कुमार महापात्र है मैं बहुत दिले का रहने वाला हूँ मेरा सिलेक्षन अभी राजवासा अधिकारी के रूप में पंजाबन सिंध बैक में हुआ है मैंने अपना इंटर्मिडियेड एंड ग्राजुएशन बहुत पंचाज कलेज से कंप्ल जादार उची थी 2013 में आने के बाद 14-15 तक मैं प्रिपरेशन करता गया बहुत सारे बड़े बड़े इंस्टिशुशन्स मैं प्रिपरेशन करने के बाद भी मुझे सफलता नहीं मिली तो मुझे लगा ये कितना दिन चलेगा उसका कुछ सही ठीकाना नहीं है सही वक्त पत करता नहीं है इसलिए मैंने अपना म कंप्लीट करने की कोशिश की मैंने 2015-2017 तक अपना म कंप्लीट किया उतकर उनिवर्सिटी में उसके बाद जब मुझे सफलता नहीं मिल रही थी बहुत सारे इंस्टिशुशन में बदल चुका था फंडामेंटल कोर्स दो तीन बार कर चुका था उसके बाद बानिक मैंने जॉइन किया जो मेरे प्रिपरेशन को मेरे ड्रीम्स को एक नया मोर दे सकती थी तो बानिक उस वक्त नया नया आया था और बहतरीन लोग थे उसमें जो आप तक भी हैं जब मैं 2013 में आया था भुन दे भुबनेश्वर तो कोई परेशानी नहीं थी कोई जरूरत महसूस नहीं हो रही थी सब मजे से चल रहा था इसलिए उतना intensely पड़ाई नहीं हो रहा था तो तीन गंटे चार गंटे पहले पड़ाई करते थे जब फंडामेंटल चल रहा था तब मजे में चल रही ही थी जिन्देगी कोई परिशायन ने थी लेकिन ये उम्र के साथ बीचता गया सब हालात ऐसे हो गये के मेरी उम्र अभी 28 साल हूं मैं आभी 28 साल का हूं मुझे 28 साल अभी चल रहा है तो SBA कलर्ग अभी जो होने वाला है ये मेरा लास्ट अक्टेम्ट है जब 2017 में मैंने प्रिलिम क्लियर नहीं हुआ था जो कि मेरे लिए एक चिंता का विशेय था क्यूंकि मैं प्रिलिम्स हर बार क्लियर कर लेता था लेकिन में मुझसे नहीं होते थे में में फेल होता था 2013 से 2019 तक ये 6 साल में लगभग 77 एक्जाम्स में फॉर्म बर रहे हैं राजबासा अधिकरी पंजाब चिंत बैंक का 75 नमबर एक्जाम था अभी फिलाल कल ही मेरा FCI में भी सिलेक्शन हो गया है 77 एक्जाम्स में बहुत बार फेलियर देखने को मिला कई बार प्रिलीम्स में फेल हुए कई बार मेंस में फेल हुए जब प्रिलीम्स में फेल हो जाते थे तब लगता था कि अभी तो कुछ होगा ही नहीं हमसे जब प्रिलीम्स ही नहीं उपा रहे तो मेंस कैसे होगा फ्रस्टेशन लेबल बढ़ता गया हर एक फेलियर के साथ एक्जाम बढ़ते गे 50 थे मुझे लगा 50 में ही हो जाएंगे लेकिन 50 के बाद 60-70 वो बहुत ही मुश्किल हाला थी सब कुछ रहे थे उसके बारे में केसे हो रहा है लेकिन एक समय था जब IPS, RRB, PO में फेल हो चुका था मेंस में तब मैं खुद तूर चुका था और मुझे लग रहा था कि मैं ये कुछ कर दूँ बेंकिंग मेरे लिए नहीं बना या फिर मैं बेंकिंग के लिए नहीं बना मुझे कुछ और कर लेना चाहिए सर्थे, गाईड थे मेरे वो बताते थे केसे पढ़ना है केसे करना है, केसे positivity मेंटेन करना है, मैं खुद अनलेज करता था कि किस तरीके से मैं खुद को positive रख सकूँ मैं अपने frustration किसी को कभी नहीं बताता था क्यूंकि frustration ज़्यादा फेलता है, कम नहीं होता है मुझे नहीं पता सामने वाले में frustration मुझसे कम है या ज़्यादा है मेरे बोलने से अगर वो खुल गया और उसका frustration मुझसे ज़्यादा हुआ तो मैं और depression हो जाऊँगा मुझे positivity नहीं मिलीगी तो positivity मेंटेन करने के लिए खुद आपने अंदर ही frustration रखता था खुद ही preparation करता था अच्छे लोगों से मिलता था दोस्त बहुत अच्छे थे मेरे मेरा सरकल बहुत अच्छा था बहुत मेहनती थे वो मुझे मेहनत करना बताते थे वो किस तरीके से किया जाता था ग्रूप अच्छा था मेरा और इसी तरीके से मैं चलते IPS PO में भी मेंस में फेलो गया था फिर भी मैं होसला नहीं हा रहा अभी राजबासा अधिकारी IPS SO, FCI, RBI बहुत सारे एक्जाम्स में फॉर्म भरे थे तो इसी तरीके से प्रिपरेशन जारी रहा 2018 में IPS SO के मेंस में इंटर्वु देने के बाद भी जब तीन मार्ग से चुक गया तो एप्रिल एक को रिजल देखने के बाद में टूर चुका था मुझे लग रहा था भूबनेश्वर जा के प्रिपरेशन किया जाए या छोड़ दिया जाए लेकिन किसी तरह किसी तरीके से मैंने खुद को संभाल के अपना रूम सीट किया पहले यहां इंस्टिउशन के पास एक रूम लिया में से पूरा आज तक मैंने अपने गाइड के चलते गाइड जैसे कहते मुझे बताते जिस तरीके से उन्होंने कहा जिस तरीके का सिदूल उन्होंने मुझे बना के दिया उसी तरीके का सीडूल मैंने फोलो किया उनके हिसाब से उन्होंने मुझे लिख के दिया था कि 12 घंटे का पढ़ाई करना होगा किसी भी हाल में किसी भी तरीके से कोई excuses नहीं है उसमें आप 12 घंटे से जादा पर सकते हैं लेकिन उससे कम नहीं कर सकते अभी हाल ऐसा था कोई कुछ भी कहता किसी तरीके कोई भी तरीका कोई भी बताता तो मैं मानने के लिए तयार था तो जब उन्होंने कहा 12 घंटे पढ़ने से होगा तो ये भी करके देख लेते हैं पहले 5 साल निकल चुके हैं तो जो भी जो भी कहेंगे वो कर लूँगा मैं खुद से तो उन्होंने लिख के दिया था सुबह 5 बजे तुम्हें उठना है 5 बजे उठोगे उठते ही मैं अपना सीडूल जो भी टार्गेट फिल अप करता था हर एक दिन का एक टार्गेट होता था जिसमें मैं लिखता था किया करना है कैसे करना है क्या क्या पढ़ाई करनी है कौन कौन से सब्जेक्ट कितने कितने पढ़ने है उसके बाद मैं ये टार्गेट उन्हें भेशता था ताकि पता चल सके कि मैं उठ चुका हूँ वो मुझ पे नजर रख सके उनको मैं मुझे पे विश्वास्ता और मुझे उन पे तो ये continuous process चलता रहा अब तक भी चलता है वो उस schedule के हिसाब से मैं 5 बज़े उठता था और पढ़ाई अपना शुरू करता था 6-7 बज़े तक फिर 7 बज़े class होते थे मैं class जाता था 10 बज़े 11 बज़े तक class खतम होते थ फिर 11 से 1 बज़े तक मैं खुद पढ़ाई करता था पहले पहले तो यहां खाना बना के खाते थे तब यह कहीं गड़बर ना हो जाए फिर इन सब के चलते कुछ ना कुछ तो sacrifice करना होगा तो होटेल में ही खाने लगे एक से दो के वीज खाने के बाद 2 से पुरा 5 बज़े तक बेट के लाइबरेरी में पढ़ते थे दोस्त लोग काफी अच्छे थे discussion बगरा होते थे group discussions होते थे तो उसी तरीके से मैंने अपना positivity भी maintain किया अपना पढ़ाई भी complete की पाँच बज़े कहीं चाही पीने गए या कुछ किये 5 से साड़े 5 बज़े के बीच में 5 से पास कर लेते थे उसके बाद continuous 9 बज़े तक continuous 9 बज़े तक पढ़ाई करते थे बेट के और 9 बज़े घर आ जाते थे लेकिन सो नहीं जाते थे 9 बज़े से आने के बाद खाना खाके 10 बज़े से 12 बज़े फिर पढ़ना होता था अपना सिदूल खतम करना होता था जो 12 घंटे का सिदूल है वो इन समय में पुरा complete करके मुझे रिपोर्ट करना होता था उन्हें के 12 बज़े मैंने यह यह पढ़ाई किया है एसे इसे पढ़ाई किया है वो बहुत punishment बगएरा भी देते थे अगर यह complete ना हो पाए लिख देते थे यह करो बहु करो और एक घंटा पड़ो punishment बगएरा बहुत आते गए उन्ही punishment को मानते हुए लगता है आज यह मुकाम हासिल हुआ है कि राजवासा अधिकारी बन गए मैं अपनी कामया भीकसरे अपने माता पिता के साथ मेरे दोस्तों को देना चाहूँगा जिनोंने हर कदम हर तरीके से मेरा support किया माता पिता ने मुझे mentally और financially support किया है लेकिन मेरे दोस्तों ने मेरे साथ मेरी जर्नी देखी है पुरी मेरे साथ मेरी जिन्देगी जी है खुद किस तरीके से किया जाता है मेरा struggle खुद उन्होंने अपने आखों से देखा है बानिक की जो चीज मुझे सबसे अच्छी लगी कि उसका library facility काफे अच्छा है जब फोनी में पूरा भुबनेस्वर तबाह हो गया था तब बानिक की library सबसे अच्छी तरीके से चल रही थी और day night facility से रात को भी आके पढ़ाई कर सकते हैं जो मुझे सबसे ज़्यादा अच जिन्दगी की असली उडान अभी बाकी है जिन्दगी के कई इम्तहान अभी बाकी है अभी तो नापी है मुठी भर जमीन हमने अभी पूरा आस्मान बाकी है मैं राजभासा अधिकारी बनना चाहता था अभी राजभासा अधिकारी बन चुका हूं तो एक मुकाम हासिल कर आज में कुछ नहीं होना था। आभी जो युष नहीं स्टूदेंज आते हैं प्रिपरिशन करने वह एक साल में ठक जाते हैं या दूसाल में ठक जाते हैं उनका फ्रुस्टेस्न हाई हो जाता है वो छोड़ना चाहते हैं या कुछ करना चाहते हैं एक छोटी सी चीज एक जलक में उन्हें दिखाना चाहूंगा अपने experience से हम किस चीज को target कर रहे हैं हम banking target कर रहे हैं कितने post निकलते हैं लोग कितने apply करते हैं चार लाग चालीस लाग जीरो पैंकिंग जॉब पा सके तो इसके लिए patience चाहिए patience के वगेर यह हो नहीं सकता मेरे जो टीचर थे उन्होंने मुझे कहा था banking is a game of patience तो patience ही चाहिए मुझे 6 साल लगे क्यूंकि मैं उतना अच्छा students नहीं मैंने time लगा दी बहुत सारी चीजें करने में मैंने अपनी असली पढ़ाई में से शुरू की थी यह 8 महिने में पढ़ा हूं 12 घंटे का सी डूली 8 महिने में यह हो यह 8 महिने आपको तेय करना है आप कब शुरू करना चाहेंगे 2020 के 8 महिने दीजिए यह 2021 के यह आपके उपन डिपन करता है करता है